भारत और पाकिस्तान के बीच रविवार को एक सुपरहिट मुकाबला खेला गया। ये मुकाबला काफी रोमांच से भरा पड़ा था। पहले मुकाबले में टीम इंडिया ने पाकिस्तान को 5 विकेट से करारी शिकस्त दी। वहीं दूसरे मुकाबले में पाकिस्तान अपने बदले को पूरा कर लेता है। इस हार के बाद भारतीय फैंस काफी निराश लग रहे हैं, क्योंकि इस मैच में ऐसे बहुत सी गलती हुई है जो नहीं होनी चाहिए थी। दरअसल पहले बल्लेबाजी करते हुए भारतीय टीम ने 181 रनों के लक्ष्य को विरोधी टीम पाकिस्तान के सामने रखा। इस लक्ष्य को पाकिस्तान टीम ने 19.5 ओवरों में प्राप्त कर लिया। इस मैच में टीम इंडिया ने बहुत सी ऐसी गलती की है जिस कारण हार का मुंह देखना पड़ता है। ऐसे में उन गलतियों के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं जिस वजह से भारत को हार का सामना करना पड़ा। दरअसल इस मैच में रोहित शर्मा और केएल राहुल एक बार फिर फ्लॉप नजर आते हैं। रोहित शर्मा 16 गेंदों में 28 रन बनाते हैं। इस पारी में उन्होंने 2 छक्के और 3 चौके लगाए। केएल राहुल 28 रनों की पारी खेलते हैं। इस पारी में उन्होंने 2 छक्के और 1 चौका जड़ा। दोनों ही बल्लेबाजों ने 28-28 रनों की पारी खेली। वहीं इस मैच में विराट कोहली 60 रनों की पारी खेलते हुए नजर आए, जिस कारण टीम इंडिया 181 रनों के लक्ष्य को प्राप्त करती है। एक समय ऐसा लग रहा था कि टीम इंडिया 200 रनों के लक्ष्य को पार कर देगी, लेकिन विराट कोहली के 44 गेंदों में केवल 60 रन की पारी की वजह से भारत का स्कोर धीमा हुआ। तीसरा और सबसे मुख्य कारण रहा भुवनेश्वर कुमार की खराब गेंदबाजी। रोहित ने 19वां ओवर भुवनेश्वर के हाथों में दिया। अपने इस ओवर में उन्होंने 19 रन दे दिए, जिसके बाद आखिरी में केवल 7 रन चाहिए थे। फिर आसानी से पाकिस्तान के बल्लेबाज इस लक्ष्य को बनाने में सफल रहे। इसके बाद जो चौथा सबसे बड़ा कारण था वो ये था कि भारतीय बल्लेबाज पूरे तरीके से फ्लॉप नजर आए। विराट कोहली की यदि बात की जाए तो उन्होंने शानदार 60 रनों की पारी खेली, लेकिन उसके अलावा कोई भी बल्लेबाज एक बड़ी पारी खेलने में सक्षम नहीं हो पाया। वहीं आखिरी जो और सबसे मुख्य कारण ये रहा कि रवि बिश्नोई और arshdeep singh को छोड़कर भारतीय टीम के सभी गेंदबाज अच्छे तरीके से रन लौटाने में सफल रहे। हार्दिक पांड्या, युजवेंद्र चहल और भुवनेश्वर कुमार ने 40 के पार रन दिए महज 4-4 ओवरों में। ऐसे में भारत की हार साफ तौर पर फैंस को काफी ज्यादा चुभती नजर आ रही है। ANP times की।